प्यारे साथियों, आज मैं आपको बड़े ही एक इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगी जिसका नाम है geogebra. आप इसको मोबाइल में इस्तेमाल कर सकते हैं, पढ़ाते वक्त भी बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपने गूगल प्ले स्टोर से geogebra की एप्लीकेशंस को डाउनलोड करना है। तो देखिए, एक ये है geometry और एक ये है ग्राफिक कैलकुलेटर और एक ये है थ्री डी कैलकुलेटर। ये अलग-अलग हैं और आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में geometry एप्लीकेशंस जो है ये, इसको कैसे यूज़ करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो इसको जब हम क्लिक करेंगे तो ये geogebra सॉफ्टवेयर का ओपन हो गया ये आपके लिए। तो ये वाइट एरिया है जहाँ पर ये वाइट स्पेस दिख रहा है, इस पर आप एक्टिविटी कर सकते हैं। और सबसे पहले चलिए देखते हैं कि बेसिक टूल्स में क्या-क्या दिया हुआ है। बेसिक टूल्स में आप देखिए यहाँ पर मूव टूल है, पॉइंट, सेगमेंट, लाइन, पॉलीगन और सर्कल टूल्स हैं। और उसके आगे एडिट में काफ़ी सारी ऑप्शंस दी हुई हैं। देखो, सिलेक्ट, शो और hide object and then show और अनहाइड पॉइंट के बारे में है, डिलीट, फिर कुछ कंस्ट्रक्शन टूल्स दिए हुए हैं जैसे mid point, perpendicular, then perpendicular bisector, parallel lines, angle bisector, tangents. तो हर टूल को क्लिक करोगे तो वो एक्टिवेट हो जाता है और उसको हम स्क्रीन के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एंगल मेजर करने का, उसके बाद डिस्टेंस, एरिया, देखो अलग-अलग लाइन टूल्स दिए हैं, रे दिया हुआ है, डिफरेंट सर्कल टूल्स दिए हुए हैं, सेमी सर्कल, पॉलीगन्स में पॉलीगन जनरल भी आप बना सकते हो, रेगुलर पॉलीगन भी बना सकते हो, उसके लिए भी टूल बना हुआ है। ये बहुत इंटरेस्टिंग है ट्रांसफॉर्म सेक्शन के अंदर। देखिए ट्रांसलेट करना है, रोटेट करना है, रिफ्लेक्ट करना है और एनलार्ज करना है। आगे देखिए और मोर करते हैं तो और भी कोनिक्स के बारे में दिया हुआ है। और यहाँ देखो नीचे पेंसिल और फ्री हैंड और ये सब चीज़ें उपलब्ध हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आपको ये जो geogebra सॉफ्टवेयर है ये ओपन सोर्स है, फ्री है और आप इसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। बच्चों को भी बता सकते हो कि वो भी अपने मोबाइल में इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। आप इस इस सॉफ्टवेयर को लैपटॉप पे भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे मोबाइल की स्क्रीन में तो इसका यूज़ करना बहुत ही आसान है।
देखो मोबाइल की जो स्क्रीन है ये टच स्क्रीन है। तो अब हम कुछ टूल्स को इस्तेमाल करते हुए हम देखते हैं कि हम क्या बेसिक geometry कर सकते हैं। तो सबसे पहले पॉइंट टूल लेते हैं। तो देखो जैसे ही मैंने इसको सिलेक्ट किया, नीचे लिखा हुआ आया कि ये क्या है। जैसे फिर से देखो क्लिक कर रही हूँ, पॉइंट, सिलेक्ट पोजीशन और लाइन फंक्शन और कर्व, हेल्प भी दी हुई है। तो जैसे ही मैंने पॉइंट टूल को क्लिक किया वो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो गया। तो अब इस स्क्रीन के ऊपर जहाँ जहाँ मैं टैप करूँगी वहाँ वहाँ पे आप देखो पॉइंट्स जनरेट हो जाएंगे। बड़ा सिंपल है। चलो अब सेगमेंट टूल ट्राई करते हैं। अब सेगमेंट लिखा है सिलेक्ट टू पॉइंट्स और पोजीशंस। तो मैं ऐसा भी कर सकती हूँ कि मैंने ए को क्लिक किया और बी को क्लिक किया तो देखो लाइन सेगमेंट बन गया। और ऐसा भी कर सकती हूँ कि मैं डायरेक्ट भी लाइन सेगमेंट बना सकती हूँ, तो वो ऑटोमेटिक पॉइंट्स जनरेट हो जाएंगे और लाइन सेगमेंट बन गया। अगला टूल है लाइन। क्लिक करो लाइन बनाने के लिए, सिलेक्ट टू पॉइंट्स और पोजीशन। तो मैंने दिए दो पॉइंट्स किए, देखो ऑटोमेटिकली लाइन बन गई। और बच्चों को अगर आप समझाना चाहते हो कि ये लाइन में जो है वो दोनों तरफ हम बढ़ा सकते हैं, तो आपको मैंने आपको बताया था ना, नीचे यहाँ पर देखो पेंसिल टूल भी दी हुई है। तो यहाँ पे ये पेन, फ्री हैंड पेन है, आप इसको यहाँ ड्रॉ कर सकते हो देखो इसके ऊपर। तो समझाने के लिए कितना आसान है, वाइट बोर्ड की तरह बन गया ये। आपने एरो लगाया दोनों तरफ और बताया कि लाइन को हम नेम कैसे करते हैं, कि सी डी एक लाइन है, फिर हम लाइन को नेम करने के लिए स्मॉल अल्फ़ाबेट्स यूज़ कर सकते हैं, एल एक लाइन है, ठीक है। तो ऐसे करके हम पेंसिल टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्क्रीन पर अगर हम कुछ बनाते हैं तो बच्चों को साथ-साथ उसको एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। कोई मान लो हमने कोई geometry का क्वेश्चन ही समझाना है, तो हम यहाँ डायग्राम बनाएंगे और उसको पेन उठा लेंगे और उसको उसकी एक्सप्लेनेशन यहीं पे ही कर देंगे। तो that is also one of the use when we are teaching in online environment. Fine. चलो अब मैं इसको यहाँ से क्लियर कर रही हूँ, uh, इसको डिस्कार्ड करती हूँ अभी। अब हम अगले टूल पे जाते हैं। मान लो अब हम यूज़ करेंगे पॉलीगन टूल। पॉलीगन का मतलब closed figure which is formed by line segments only. So अब मैंने क्या बना दिया क्विकली देखो, एक क्वाड्रिलेटरल बना दिया ए बी सी डी। अब मैं इस क्वाड्रिलेटरल को, ये जो पॉइंट्स हैं ना ए बी सी डी, ये ब्लू कलर के जो पॉइंट्स हैं ये डायनेमिक होते हैं। तो ये मूव टूल यहाँ पे है, इसको क्लिक करो, सिलेक्ट करो, तो मैं देखो ये पॉइंट को मूव कर सकती हूँ, ठीक है। तो अब देखो आप बच्चों को बता सकते हो कि कितने देखो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यहाँ क्वाड्रिलेटरल्स बन रहे हैं।
ये देखो इंटरैक्टिव बोर्ड की तरह भी है ये, ठीक है। अब मान लो इस क्वाड्रिलेटरल में मुझे डायगनल्स बनाने हैं, तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, सेगमेंट टूल यूज़ करूँगी। क्लिक करा मैंने, सेगमेंट के लिए आपको दो पॉइंट्स को ज्वाइन करवाना है, मुझे सी ए बनाना है, सी पे क्लिक किया, ए पे क्लिक किया, कितना आसानी से देखो डायगनल बन गया। ऐसे ही मुझे बी से बनाना है तो बी पे क्लिक किया, डी पे क्लिक किया, डायगनल बन गया। मान लो मुझे यहाँ पर सपोज़ इसको मैं पहले यहाँ से क्लियर करती हूँ। मान लो मुझे, मैंने पॉलीगन टूल से यहाँ पर एक पॉलीगन सिलेक्ट किया और यहाँ पर मैंने सपोज़ ड्रॉ किया एक कॉन्केव पॉलीगन, ठीक है। अब मैंने बच्चों को कहा कि इसमें आप डायगनल्स बनाओ, तो डायगनल्स के लिए सेगमेंट टूल लूँगी, तो ए से डायगनल बनाने के लिए सी को ज्वाइन करना है, तो बच्चे देखो क्लियरली देख भी पा रहे हैं यहाँ पर कि ऐसे टाइप के पॉलीगन में डायगनल ये बाहर आ रहा है। दूसरा कौन सा डायगनल होगा पूछो उनसे साथ साथ, तो उनको विजिबल हो रहा है दूसरा डायगनल यहाँ बी डी है, ठीक है। तो क्लियरली विजिबल है कि एक डायगनल बाहर है और एक डायगनल उस क्वाड्रिलेटरल के इंटीरियर में जा रहा है, ठीक है। चलो मैं इसको यहाँ से क्लियर करती हूँ, फिर हम और टूल्स के बारे में बात करते हैं। आगे देखो इंटरेस्टिंग सर्कल टूल। इस सर्कल टूल तो इतना इंटरेस्टिंग है ना, आप इस सर्कल टूल से पाँच मिनट के अंदर सर्कल की सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ बच्चों को विजुअलाइज करा सकते हो और वो इतना एंजॉय करते हैं और समझ भी आ जाती हैं। देखो जैसे मैंने सर्कल टूल लिया और मैंने सर्कल ड्रॉ कर दिया, कितनी आसानी से सर्कल आ गया। अब आपको कोई प्रॉपर्टी समझानी है या पार्ट्स ऑफ सर्कल समझाने हैं, सारे के सारे टूल्स आपको गिवन है। मान लो आपको रेडियस बनाना है, तो रेडियस बनाने के लिए सिंपल आप उन, उनसे पूछो, उनको बोलो कि आ, मुझे यहाँ पे एक और बनाना है रेडियस, एक और भी बन गया, एक और बनाना है। देखो कितने, मतलब it is so simple to use ना, तो आप जैसे मर्ज़ी करके आप देखो इंस्टेंटली कितना कुछ यहाँ पे करते जा रहे हो। अब ये एरो बटन दिख रहा है, इससे आप इनको हटा भी सकते हो, बैक स्टेप अनडू की तरह है ये। ओके, अब मेरे को सर्कल की प्रॉपर्टीज़ वेरीफाई करनी है। सपोज़ मैंने सेगमेंट टूल लिया और मैंने यहाँ पर एंगल सी ए डी बनाया, फिर मैंने यहाँ पर एंगल सी बी डी बना दिया।
अब मैं बच्चों से पूछना चाहती हूँ कि एंगल सी ए डी और एंगल सी बी डी में क्या रिलेशनशिप है। यहाँ पे देखो मोर पे जाओ, आगे देखो यहाँ पे दिए हुए हैं, यहाँ पे angle measure, measure angle, angle tool select कर लो। एंगल टूल सिलेक्ट करने के बाद क्या किया मैंने, सी पे क्लिक किया, बी पे क्लिक किया, ए पे, डी पे क्लिक किया। अब मुझे एंगल सी ए डी चाहिए, सी पे क्लिक किया, ए पे क्लिक किया, डी पे क्लिक किया, मेजरमेंट आ गए। अब मूव टूल ले लो और बच्चों को कहो अपनी कॉपी में ऑब्जर्वेशंस लिखें, what, what relationship do they observe between angle C A D and angle C B D. तो आ गया ना, थ्योरम प्रूव हो गई। Angle subtended by an arc at the centre is twice the angle subtended by the same arc at any other point on the remaining part of the circle. आप तीन चार ऑब्जर्वेशंस वो लिखेंगे, ऑटोमेटिकली कभी नहीं भूलेंगे कि कौन सा एंगल डबल होता है और किससे होता है। ठीक है, अब इसी में ही आपको बाकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं सर्कल की, आप उसमें यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करिए और उनको वेरीफाई करिए। कितना आसान है। चलो मैं इसको क्लियर करती हूँ यहाँ से और आगे देखते हैं और क्या-क्या यहाँ पे है। मोर पे क्लिक किया, हमने देखा मिड पॉइंट है, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ठीक है, और पैरेलल लाइंस है, perpendicular line, then angle bisector है, टेंजेंट्स है। इनको देखो कैसे यूज़ करना है। हम वो कराते हैं ना बच्चों को, location of centroid, in centre, circum centre, ortho centre, बच्चे, बच्चों को मुश्किल भी लगता है, मतलब भूल जाते हैं। तो उसको उन्हें बोलो खुद भी एक्सप्लोर करें, यहाँ पर बनाएँ। तो उसके लिए क्या करेंगे, पॉलीगन टूल से पहले एक ट्रायंगल बना लिया मैंने। अब मुझे क्या चाहिए, सेंट्रॉयड बनाना है। तो सेंट्रॉयड के लिए पहले मैं मीडियंस बनाऊंगी, पूछूंगी मीडियन क्या होता है। तो मीडियन होता है वर्टेक्स से अपोजिट साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइन करना। तो पहले मुझे मिड पॉइंट चाहिए, तो यहाँ से मेरे को प्रोसेस समझ में आएगी कि मुझे नेक्स्ट टूल कौन सा लेना है। तो मैंने यहाँ से मिड पॉइंट टूल सिलेक्ट किया। तो सबसे पहले देखो कितनी आसानी से मैंने सिर्फ lines in A B, B C और ए सी पे क्लिक किया और ये मिड पॉइंट्स ऑटोमेटिक आ गए हैं। मिड पॉइंट टूल सिलेक्ट किया, उसके बाद सेगमेंट टूल ले लेंगे। तो ए से डी को ज्वाइन करो, एक मीडियन आ गया, बी से ई को करो, दूसरा मीडियन आ गया, सी को एफ से करो, तीसरा मीडियन आ गया। अब मुझे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए, तो उसके लिए मुझे इंटरसेक्ट चाहिए, इंटरसेक्ट पॉइंट। तो चेक करते हैं कहाँ पर है इंटरसेक्ट पॉइंट, वो भी होना चाहिए इधर।
तो इंटरसेक्ट पॉइंट से मेरे पास इधर इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाएगा। देखो दिख रहा है कहीं इंटरसेक्ट पॉइंट, चेक करो। वहाँ पे तो होता है, लैपटॉप पे जब करते थे, तो यहाँ पे देखते हैं कहाँ पर है, दिखना चाहिए इंटरसेक्ट पॉइंट, या तो सिंबल ही दिख जाए। ये रहा इंटरसेक्ट, लिखा मैंने इंटरसेक्ट, इसको क्लिक करो, यहाँ पे क्लिक करो, देखो इंटरसेक्ट पॉइंट आ गया। तो अब जी जो है ये सेंट्रॉयड है, point of intersection of all the medians in the triangle. अब क्या करना है, मूव टूल ले लो, ये रहा मूव टूल, और सी पॉइंट को मूव करोगे, देखो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स बन गए। अब बोलो ये एक्यूट ट्रायंगल है, देखो सेंट्रॉयड कहाँ पर है, वो कहेंगे जी इन द इंटीरियर है ऑफ द ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर है। चलो अब ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बना दो, कितनी आसानी से देखो ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बन गया, विजुअलाइज ही तो करना है। अब कहाँ पे है सेंट्रॉयड, हाँ जी अंदर है इसके ट्रायंगल के। तो बच्चा आसानी से देख पा रहा है लोकेशन, ठीक है। तो आपको ये सोचना है कि आप एक्चुअली चाहते क्या हो और उसको इंस्टेंटली क्रिएट कर सकते हो, और बच्चा उसको विजुअलाइज कर सकता है, एक्सप्लोर कर सकता है, ऑब्जर्वेशंस अपनी लिख सकता है, और ये वो कभी भूलेगा नहीं, एक्सपीरियंस हमेशा याद रखेगा। और जो अगर वो खुद कर ले वो तो कभी भूलेगा ही नहीं। अगर आप वो उल्टा अगर ये देखता भी है तब भी उसे याद रहेगा। तो इसीलिए कहते हैं कि ऐसी इंटरैक्टिव चीज़ें मैथ्स की क्लास में करनी चाहिए, ताकि एक तो बच्चे का इंटरेस्ट क्रिएट होता है और दूसरा उसको खुद भी एक्सप्लोर करने की ना आदत भी बनती है। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि ऐसी चीज़ें हम क्लास में करें। तो आप कोशिश करिए, देखिए इसमें और बहुत सारे और इंटरेस्टिंग टूल्स हैं, रिफ्लेक्शन, रोटेशन और भी बहुत कुछ है। ये तो ऐसा सॉफ्टवेयर है कि रोज़ अगर इसमें कुछ करो ना, दस पंद्रह मिनट स्पेंड करो, एक्सप्लोर करो, आपको कुछ नया सीखने को मिल ही जाएगा। आई होप इस वीडियो से कुछ बेसिक्स आपको क्लियर होंगे और आप इस सॉफ्टवेयर को अपनी क्लास में यूज़ करेंगे। Thank you so much.